दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। संजय सिंह नहीं बच पा रहे हैं, क्यों नहीं? खूब किए घपले, उसमें कोई बट नहीं है। अगले ने अपने एरिए में अमेठी और सुल्तानपुर में किसी समय जमाना था, टाकीजें भी संजय सिंह को देखती थी, मैनेजर से लेके हर एक को संजय सिंह व्यवस्था करते थे, कई लोगों की रोजी रोटी चलाते थे, टिकट ब्लैक करने के माहिर थे, पुलिस से लेके सब कुछ सेटिंग थी। तो संजय सिंह जानते हैं किस तरह से पुलिस से बात करनी चाहिए थी, कि चाहे क्या चाहिए, किस तरह से। अब क्या है कि उन्होंने देखिए बीच में मीडिएटर बन के जो टिकट ब्लैकिया होता है वो भी आप समझ लीजिए मीडिएटर होता है, वही मीडिएटर सिर्फ इन्होंने यहाँ पर किया कि शराब घोटाले पे, मनी लॉन्ड्रिंग में, सर मनीष सिसोदिया से बात कराने पे और दिनेश अरोड़ा की केजरीवाल से माल कर, बात कराने में, साथ में दो करोड़ रुपए अपने घर पे मंगाने में और केजरीवाल सबके यहाँ भेजने के साथ अपने लिए भी दो करोड़। अब क्या है, काफ़ी सबूत मिल गए। ये इनकार कर रहे थे, इन्हीं का पर्सनल आदमी सर्वेश मिश्रा और विवेक त्यागी बाकायदे पैसे लिए, इनकी लोकेशन मिल गई। अब देखिए क्या आज court में जब हुई है तो इनका क्या सुनवाई के दौरान ईडी ने संजय सिंह को पाँच दिनों की रिमांड मांगी और कहा कि सवालों को ठीक से जवाब नहीं दे रहे। उनसे फ़ोन के डेटा के बारे में पूछा गया तो उसका भी उन्होंने कोई संतोषजनक जवाब नहीं दिया। देखिए ईडी ने क्या दलील दी है। देखिए मैं आपको बता दूं, इनकम टैक्स के जब आदमी रिटायर्ड होते हैं तो उनको क्या है कि कई कंपनियों में लगा दिया। केजरीवाल को बड़ा अनुभव है और ख़ास तौर से संजय सिंह को बड़ा, इनको एक एक चीज़ हटाई गई है। जब संजय सिंह अरेस्ट हुए तो इनकी गाइडलाइन आई, कहना एक चवन्नी भी नहीं बरामद हुई कहीं किसी आपके, एक चवन्नी शब्द और चवन्नी शब्द। अब देखिए क्या है इनका कि इन्होंने फ़ोन के डेटा के बारे में अभी तक कुछ नहीं बताया, मोबाइल के बारे में बिल्कुल चुप हैं, चुप है। और जो पैसा है ये मिला है। अब क्या है, इधर केजरीवाल का दबाव है। केजरीवाल ने अनीता सिंह से बात की, इनकी वाइफ से, इनके पिताजी से, मान को भेजा गया, मान से परसों कराया गया और अनीता सिंह को उनके पिताजी को मतलब आश्वासन दिया गया कि आपको सुल्तानपुर अमेठी से हम लड़वाएंगे, आप चिंता मत कीजिए। संजय सिंह पे दबाव डाला गया कि केजरीवाल का नाम ना लें और लोगों का नाम ना लें। अब क्या है, कुछ बतला नहीं रहे हैं ये, क्योंकि संजय सिंह एक शब्द कहा जाता है ढीठ, तो संजय सिंह को इतना अनुभव है थाना पुलिस कि आप समझ लीजिए कि इतना अनुभव है कि इसीलिए संजय सिंह अभी तक कबूल नहीं रहे हैं। तब आज court में ईडी ने कहा कि ये कोई ठीक से जवाब नहीं दे रहे हैं, उनसे फ़ोन के डाटा के बारे में पूछा गया है तो उसको भी उन्होंने कोई संतोषजनक जवाब नहीं दिया। अब आपको हम दूसरी बात बता दें, अब एक सेकंड में आपको बता दें, चूंकि इनसे बड़े कायदे से बात हो रही है। ईडी जब भी बातचीत करते हैं, जो कि उसमें I A S rank के अधिकारी होते हैं, पी सी एस रैंक के, वो लोग बड़े साफ सुथरे होते हैं।
आपको बताना, इसके पहले यू पी ए शासन में क्या था कि मार मार के पूछा जाता था, प्रज्ञा से मार मार के पूछा गया, उनको अंडा खिलाया गया, गोश्त खिलाने की कोशिश की गई, दबाव पड़ता। इनसे कोई दबाव नहीं, इस कारण ये नहीं बतला रहे। court के सवाल के जवाब में ई डी की ओर से पेश वकील ने बताया कि हाल ही में रेड चंडीगढ़ में डाली गई है, जिस बिजनेसमैन के निशानदेही पर छापेमारी की गई है उसका बयान दर्ज हो गया और उसने कुछ ऐसी अहम जानकारी दी है जिनका खुलासा इस वक्त नहीं किया जा सकता। अब आपको बतलाना है पाँच करोड़ रुपए का और इनको वो मिला है और मिला हुआ। अब समस्या ये मोबाइल नहीं दे रहे हैं और उसने भी बताया मिलने की लोकेशन सब कुछ मिल गई। अब यह है कि कैश रुपए वाली जो बात है, तो आजकल जिसको भी घूस मिलती है तो आपने देखा नहीं, घूस ऐसे करके लेता है, ऐसे करके तुरंत जेब में रखता है घूस को, बड़े उससे लेकर के तुरंत, घूस का कोई भी रुपया हाथ में लेके नहीं चलता और तुरंत कहीं घर पर जाओ, वहाँ रखाओ, यहाँ रखाओ। घूस का पैसा इतनी धीमे से लिया जाता है, ये एक नियम है घूस के पैसे लेने का। तो आप सुनिए, इसमें संजय सिंह वगैरह एक्सपर्ट है। अब आपको बतलाना है कि जो ही ई डी की जब रेट पड़ी, हालांकि संजय सिंह वगैरह पहले से अलर्ट हो गए थे, जान गए थे रुपए वगैरह का सब, वो इनको इतना लटा दिया है केजरीवाल ने कि केजरीवाल भी बचेंगे इनके, मगर बचने को ये थर थर कांप रहे थे। जब इनके यहाँ छापा पड़ा तब ये कांप रहे थे। आज जब ये ई डी court में आए तो बहुत ज़्यादा घबरा गए। जब रिमांड और मांगी गई और रिमांड अप्रूव्ड हो गई, तेरह तारीख का, तेरह अक्टूबर तक रिमांड हो गई है। आपको बता दें, अगर ये अभी भी नहीं बताएंगे, आपको बताना है इसके पहले यू पी ए शासन में थर्ड डिग्री का यूज़ किया गया। आर एस एस के कार्यकर्ता थे असीमानंद, उनको बुरी तरह से मारा गया, हाथ पैर उनके आप समझ लीजिए वो कर दिए गए तमाम लोगों के। यहाँ चूंकि कायदे से पूछताछ हो रही, इस कारण ये नहीं बताया। अगर तेरह तक इन्होंने नहीं बताया तो फिर रिमांड बढ़ेगी। अब संजय सिंह ने क्या कहा, सुनवाई के दौरान संजय सिंह ने कहा कि मुझसे रात के साढ़े दस बजे कहा गया कि आपको बाहर ले जाया जा रहा है। पूछने पर बताया कि तुगलक रोड थाने ले जा रहे हैं। मैंने फिर सवाल किया कि क्या जज की इजाज़त ली है। अब मेरे अड़ने पर उन्होंने कहा कि मुझे लिख कर दीजिए, मैंने लिख कर दिया। दूसरे दिन भी यही हुआ। इसका मतलब है कि इनका दूसरा एजेंडा। सुनिए, संजय सिंह है क्या? सांसद नहीं है इस समय, सस्पेंड है, नंबर एक। नंबर दूसरा क्या था, बिचौलिया था। नंबर तीसरा टिकट ब्लैक करने वाला आदमी था। अब आइए, क्या ये माननीय या सम्माननीय है? कतई नहीं है, ये मुलजिम है। मुलजिम पूछेगा कहाँ ले जा रहे हैं, इससे पूछिए, शर्म आनी चाहिए। एक महिला पत्रकार को इसी ने इसी ने और इसके आका ने दूसरा राघव चड्ढा के, जो राघव चड्ढा को जो परिवार सबसे ज़्यादा मानता है, जो राघव चड्ढा उस संसद का महल नहीं खाली कर रहा, दिल्ली के महल में भी टांग अड़ाए हुए हैं एक, दूसरी पंजाब में अड़ाए हुए हैं। नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर पंजाब या दिल्ली के बनने के लिए उतावला है। और ये पूछ क्या रहा है संजय सिंह, ये कह रहा है कि कहाँ ले जा रहे हो। जज से पूछा, एक मुलजिम आदमी की इतनी हिम्मत कि जज से पूछा। इसके पहले क्या पोजीशन थी राजनीति में? तुमने सिर्फ ये किया है मनी लॉन्ड्रिंग, इसलिए इस मुकाम पे पहुंचे। और कब तक ये तुम्हारी सल्तनत है? थोड़े वक्त तक। याद रखिएगा, जो भी मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं वो सलाखों के पीछे होते हैं, इनको कोई नहीं रोक सकता है। अब देखिए संजय सिंह ने और क्या कहा। सिंह ने कहा कि अब जज साहब इनसे पूछिए किस ऊपर वाले के कहने पर मुझे ऊपर भेजने की तैयारी थी, ये इनसे पूछिए। मेरा सिर्फ इतना अनुरोध है कि जहां भी ले जाना है जज साहब को बता दीजिए। इस दौरान सिंह को उनके परिवार से और वकील से दस मिनट मिलने की इजाज़त court ने दी। अब देखिए क्या पोजीशन है, ये घबरा रहा, क्या कह रहा है, किस ऊपर वाले के कहने पर मुझे ऊपर भेजने की तैयारी थी। ऊपर वाला भी जब देखता होगा खुदा आसमान से तो कहता होगा संजय मैंने तुमको किस लिए बुलाया था, तू टिकट ब्लैक के करने के दिल्ली में दारू बेचने लगा, दारू पे दलाली करने लगा, संसद में जाके बदतमीजी करने लगा। तेरे लिए एक सांसद आई थी कि इन्होंने कितनी हेल्प की थी, चतुर्वेदी ने बॉम्बे महाराष्ट्र की, वो वो भी नहीं आई, वो भी नहीं आई, वो चूंकि घर आ नहीं सकती थी, अनीता सिंह के सामने आ नहीं सकती थी। संजय राउत आया और उसका लड़का आया जिसको बुलाया था इन्होंने, राघव चड्ढा जब चला गया तो इन्होंने केजरीवाल ने अपने घर पे बुलाया था, जवान लड़का, क्या नाम उसका, उसका ठाकरे का लड़का, वो आया। सब आए इनके फेवर में, किस लिए? ताकि चतुर्वेदी ना आ पाए। दूसरे क्या कह रहे हैं कि मुझे ऊपर भेजने की तैयारी थी, मतलब काउंटर करने के। बता रहे हैं मूर्खता की हद होती है। हिंदुस्तान के इतिहास में अभी तक छह काउंटर हुए हैं सिर्फ रिमांड पे। ये रिमांड ई डी के अंदर पे, जहां पे I S P C S वगैरह है। याद रखिएगा पुलिस में काउंटर संभव है, हिंदुस्तान में कभी भी ई डी के अंडर का कोई भी काउंटर नहीं हुआ। इनकाउंटर तब होता है जब आरोपी भाग रहा हो, उस समय भी नहीं होता है, जब उसकी ओर से फायर होता है। विकास दुबे के उसमें, डी टू के उसमें और अतीक के उसमें कतई इनकाउंटर नहीं हुआ है, उनका दूसरे गुट ने फायर किया है। विकास में भी यही पोजीशन थी कि विकास दुबे ने पीछे से एक थानेदार को कंटाप मारा यहाँ पर, कहा कि ऐसे मारा था। उससे पूछा गया क्यों विकास तुमको कैसे वहाँ पे उज्जैन पे पड़ा था थप्पड़ पुलिस वाले, तो उसने कहा ए ऐसे पड़ा था, उस पे हुआ। और जो डी टू गैंग के रफ़ीक का काउंटर हुआ था वो पुलिस हिरासत में हुआ, ईडी के हिरासत में काउंट। अब फिर अगर काउंटर होगा तो इनका क्यों होगा? इनके लिए इनके लिए जेल है, अभी बहुत कुछ पूछना है। पुलिस कभी ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करेगी कोई भी ऐसे व्यक्ति का काउंटर कर दे जिससे करोड़ों रुपए का घोटाला, अरबों रुपए का घोटाला शीश महल के पर्दे से लेकर के, तो इनसे इनको जिंदा रखना बहुत ज़रूरी है पुलिस को। अगर इनका बीमार भी हो जाए तो है क्या रियलिटी ये है, यूपीए के शासन के दौरान पर इतनी भयंकर थर्ड डिग्री का यूज हुआ है लोगों पे। इनको चूंकि बढ़िया ढंग से बैठाया गया, इनसे ये पूछिए महिला पत्रकार के साथ वहाँ क्या हुआ था पंजाब में, क्या किया था। अब ये देखिए संजय सिंह के वकील रेवका जान ने कहा कि कस्टडी कोई अधिकार नहीं है जो मांगे जाने पर ऐसे ही मिल जाए, इसके लिए जांच एजेंसी के पास पुख्ता वजह होनी चाहिए। पिछले पाँच दिनों में उन्होंने ऐसे सवाल पूछे जिनका जांच से कोई मतलब नहीं। अब आप देखिए क्या है, संजय सिंह को ये कि ऐसे सवाल पूछे उसके वकील, अरे पुलिस ने बहुत कायदे से ईडी ने पूछे हैं, और जगह तो थप्पड़ मार मार के पूछे जाते हैं, लोगों के हाथ पैर बिगाड़ दिए हैं। आप एक सांसद को देख लीजिए, प्रज्ञा का पूरा शरीर बर्बाद कर दिया है, उसके घुटने तोड़ दिए हैं, इतने बुरी तरीके मारा, लेडीज़ को भूखों रखा भूखों रखा। इनके साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इनको ये है कि केजरीवाल जब आमे, अगर मान लीजिए उनके साथ कोई ना, ये तैयारी ये कर रहे हैं कि केजरीवाल के लिए हम कैसे सेव करेंगे ताकि इनका। और आपको बता दें इन्होंने जहाँ जहाँ बेल मांगी, इन्होंने मांगी, मनीष सिसोदिया ने मांगी और जैन को, तीनों को लोअर से नहीं मिली जमानत, हाई court से नहीं मिली, और किसी भी सूरत पे जहाँ तक मेरा अनुमान है कि यहाँ से भी नहीं मिलेगी। परंतु चूंकि आपके साथ बहुत बड़ा गुट है, बहुत वकील है, इसलिए कुछ कहा नहीं जा सकता। अब देखिए संजय सिंह के वकील और क्या बोले। रेवका जान ने कहा कि सार्वेश सर्वेश और विवेक से आमना सामना कराए जाने के बात कही गई थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। सवाल ऐसे पूछे गए, मसलन मैंने अपनी माँ और पत्नी को फ़ोन क्यों दिया। अब देखिए क्या है, हकीकत यह है कि ये इतने कांप रहे थे, पुलिस को यह डर था कि कहीं ऐसा ना हो इनका बचपन का दोस्त सर्वेश और त्यागी आ गया, जो मेन ये राजदार है, अगर उनके आने पे आमने सामने में कहीं बेहोश ना हो जाए, इनकी तबीयत ना ख़राब हो जाए, इसलिए भी आमना सामना नहीं करा दिया। आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर दें, जब भी ऐसे कोई मामले होते तो उसके दुश्मन को दिखा देते। अगर किसी उन्हीं के घर के आदमी ने गवाही दी तो प्रशासन, शासन, court भी आमना सामना नहीं करा सकता। अगर कोई हत्या हो गई हो और पति ने की हो, अगर पत्नी से बाद में पूछा जाए वो कर ले हाँ ऐसा तो हुआ था, तो उसको भी अलग रखा जाता है, क्योंकि पति पत्नी के संबंध हमेशा के लिए बिगड़ जाएंगे और पति उसी समय हार्ट अटैक पड़ सकता है कि देखिए हमारी पत्नी ने कह दिया कि हाँ इन्होंने माता जी का मर्डर किया था। ये पोजीशन है, इस कारण नहीं लाया गया। संजय सिंह के वकील क्या बोले, अपने पूरे वकालत के कैरियर में कभी ऐसी रिमांड अर्जी नहीं देखी। संजय सिंह के वकील ने कहा किसी भी गवाह से आमना सामना नहीं कराया गया। बैंक के पारिवारिक ट्रांजैक्शन को लेकर सवाल पूछे गए, क्या इसके लिए उनको पाँच दिन की हिरासत मिली थी? ये झूठ बोल रहे हैं। तमाम जगह रिमांड हो गई, वकील साहब ने नहीं देखे हैं। हमने खुद ऐसे सैकड़ों केस देखे, हम वकील नहीं हैं तब हमने सैकड़ों केस। ये गलत आदमी को बचाया जा रहा है, बेहद गलत। और आपको इससे ज़्यादा दुखद बता दें है क्या, इसमें सबसे जो गंदी गलत भूमिका रही है I N D I गठबंधन इसको मुद्दा बना सकता मगर बनाया नहीं, क्योंकि Congress भी चाहती है। इसके पहले जब मनीष सिसोदिया का हुआ था सब ने दस्तखत किए थे I N D I गठबंधन, Congress ने नहीं किए थे, इसमें भी नहीं किए। उस समय एक पोस्टर लगा था सिसोदिया भवन पे welcome का, खुशी का। लोग इंतजार कर रही है congress party कि ये अंदर चले जाएं ठीक से, फिर फिर हम पोस्टर लगाएंगे स्वागत का कि ठीक है बहुत अच्छा हुआ जैसे मनीष सिसोदिया। आज संजय सिंह कांप गया है भयंकर, क्यों? वो जान गया, एक तो उसके ऊपर दबाव इतना, पत्नी का, पिताजी का, केजरीवाल ने सब समझा रखा, चिंता न करो हम एडजस्ट कर लेंगे, सुल्तानपुर से टिकट दे देंगे आपको। मान को भेजा अनीता सिंह के पास, और दूसरा वो जान गया कि Congress हमको धोखा दे रही है, इसलिए कांप रहा था। आज आपको बतला रहे हैं कि संजय सिंह की पोजीशन थी। अब जो ये कह रहे थे ऊपर वाले से पूछा या किस ऊपर वाले की दया से, तो आपको बता रहे खुदा भी जब आसमान से देखता होगा तो ये ज़रूर सोचता होगा संजय सिंह को मैंने बनाया तो अच्छा था, ये क्या से क्या हो गया। अच्छे इंसान की जगह मैकेनिकल इंजीनियर इसको बनना चाहिए, ये दलाल बन गया। और किसका बन गया? दारू का दलाल बन गया। उसके ख़ानदान में कोई दारू नहीं पीता था। और आपको बता रहे हैं महंगी है शराब मगर खूब पिया करो, ये अगले ने सही कर दिया। और कहना नहीं चाहिए कि इन्होंने दारू जो है इतनी उपलब्ध करा दी, इनके पास इसमें कोई शक नहीं है कि संजय सिंह के साथ जो लोग आए वो अधिकतर दारू पीने वाले थे। वो बराबर कह रहे थे, बराबर वो चिंतित थे कि कुछ भी अगले ने काम कराया। इसलिए संजय सिंह को मानने वाले, दूसरा सबसे ज़्यादा मानने वाले उसके हैं शीश महल में रहने वाले के लिए, उसको भी सब लोग गाली दे रहे हैं, खास तौर से संजय की लॉबी के। और आपको बता रहे हैं संजय सिंह के घर पर एक नारा एक व्यक्ति ने लगाया था, वो ये लगाया था, ईडी तुझसे बैर नहीं, केजरीवाल तेरी खैर नहीं। ये जब आरोप लगाया है, जब ये नारा लगा है, तो इन्होंने तुरंत आवाज़ दी है कि रुकवा दो नारा। ये संजय सिंह के लोगों के अंदर आक्रोश है, किसके प्रति? आका के प्रति। और वो दिन वक्त दूर नहीं है जब सलाखों के पीछे मेन होगा अली बाबा चालीस चोर।